Hello everyone, a very sweet and lovely welcome to all. Okay, आज का जो मेरा वीडियो है वो क्लास सेवन का chapter number four the ashes that made trees bloom के बारे में है। इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे कि एक ओल्ड कपल है जिसके पास एक पेट डॉग होता है। ओके, वो पेट डॉग को बहुत अच्छे से ट्रीट करते हैं, लेकिन किसी वजह से वो पेट डॉग मारा जाता है और लास्ट में जाके उस पेट डॉग की स्पिरिट जो है वो उस ओल्ड कपल को कैसे कैसे हेल्प करती है। ये वीडियो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है जिनके पास एक पेट है, ओके, डॉग हो या कैट हो या कोई भी पेट हो, उन्हें ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहे। Let's start with our chapter.
Chapter का नाम और नंबर देख पा रहे होंगे, chapter number 4, the ashes that made trees bloom. Introduction है, पढ़ लेते हैं। This is a story about an honest and hard working old couple and their pet dog. The neighbours are troublesome and the dog dies a sad death. The spirit of dog gives solace and support to his master in unexpected ways. तो इसका मतलब यही है कि एक honest hard working old couple है, उनके पास एक पेट डॉग है और उनके जो नेबर्स हैं वो हमेशा उन्हें तंग करते रहते हैं और उसी वजह से शायद जो है डॉग बुरी मौत मरता है। और उसके बावजूद भी जैसे जैसे उनकी कठिनाइयां बढ़ रही हैं उस ओल्ड कपल की, तो वो डॉग का स्पिरिट जो है, मतलब डॉग की जो आत्मा है, वो उन्हें बार बार अलग अलग वेज में हेल्प कर रही है। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। In the good old days of Daimios, there lived an old couple whose only pet was a little dog. Having no children, they loved it as though it were a baby. तो पुराने दिनों में डैमियो, मतलब यहाँ बगल में मीनिंग दिया है लैंड ओनर्स, मतलब जो जमींदार होते हैं उनके जमाने में कि ये कहानी है। एक ओल्ड कपल है जिनके पास एक छोटा सा डॉग रहता है। उस कपल के पास कोई भी संतान नहीं है, मतलब उनके पास कोई बच्चा नहीं है, तो वो उस डॉग को अपने बेबी की तरह ट्रीट करते थे। The old dame made it a cushion of blue crepe, and at mealtime Muko, for that was its name, would sit on it as snug as any cat. The kind people fed the pet with tidbits of fish from their own chopsticks and all the boiled rice it wanted. Thus treated, the dumb creature loved its protectors like a being with a soul. तो ये यहाँ पे केयरिंग बताई जा रही है कि उस डॉग के लिए उन्होंने कुशन बनाया हुआ था। उस डॉग का नाम म्यूको है, ओके। उस डॉग के लिए उन्होंने कुशन बनाया हुआ था और उसे एकदम एक कैट की तरह, मतलब आज के ज़माने में जैसा एक कैट को हम, हम लोग केयर करते हैं, कुशन बनाना, उसे फिश देना, बॉइल्ड राइस देना, तो ये दरअसल इसलिए ऐसा लिखा हुआ है क्योंकि ये पुराने ज़माने की कहानी है। पुराने ज़माने में लोग जो है पेट उतना नहीं पालते थे, पालते भी थे तो इतना केयर नहीं करते थे। तो ये जो है ये स्पेशल है उस टाइम के लिए, तो इसलिए यहाँ पे ऐसा मेंशन किया गया है। नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। The old man, being a rice farmer, went daily with hoe or spade into the fields, working hard from morning until O Tento Had gone down behind the hills. तो ओल्ड मैन जो है वो राइस फार्मर है और वो डेली फील्ड में जाता है अपना स्पेड लेकर काम करने के लिए। और वो मॉर्निंग से until O Tento Sama had gone down, मतलब as the sun is called, मतलब सन जो है वो डाउन, मतलब सनराइज से सनसेट तक वो अपने फील्ड में काम करते रहता है। Every day the dog followed him to work, never once harming the white heron that walked in the footsteps of the old man to pick up the worms. For the old fellow was patient and kind to everything that had life, and often turned up on sad on purpose to give food to birds. तो ये बताया जा रहा है कि जब वो काम करता था तो डॉग जो है उसके पीछे पीछे जाता था, और डॉग्स का मेनली क्या काम होता है, रखवाली करना, राइट। और हेरॉन्स जो है वो एक बर्ड है जो खेतों को बर्बाद करती है, खेतों का जो फसल है उसे खराब करती है, मतलब वो नुकसान करती है उसको। तो ये जब आती है इसके फील्ड में तो वो डॉग जो है म्यूको जो है वो उसे भगाता भी नहीं है। और इसका रीज़न ये भी हो सकता है कि जो ओल्ड मैन है वो इतना दयालु है कि उसके उसकी मेंटालिटी ये है कि भाई वो जानवर है तो उसे दया दिखाना ज़रूरी है, अगर मैं उसे भगा दूँगा तो वो खाना कहाँ से खाएगा, राइट। जो हेरॉन है वो जनरली आता है वॉर्म्स को निकालने के लिए, खेत में जो अर्थवॉर्म्स और ये सब रहते हैं उन्हें निकालने के लिए, तो उसके वजह से वो क्या होता है, फसल भी बर्बाद हो जाती है, तो उन्हें मोस्टली भगाया जाता है। लेकिन यहाँ पे ओल्ड मैन जो है वो नहीं भगा रहा है, वो कह रहा है कि उसे भी खाना खाना चाहिए, वो भी एक इंसान है। तो यही वजह है। तो ऐसे जो है म्यूको इस वजह से शायद बिगड़ा है। अब देखो एक दिन क्या हो रहा है। One day the dog came running to him, putting his paws against his legs and motioning with his head to some spot behind. The old man at first thought his pet was only playing and did not mind it. But the dog kept on whining and running to and fro for some times. एक दिन क्या हो रहा है, अचानक से जैसे वो ओल्ड मैन काम कर रहा है खेत में, उसका डॉग आता है उसके सामने। और जैसे मोस्टली अगर आपके पास पेट है तो आप जानते होंगे पेट्स जब खेलने के मूड में रहते हैं तो कैसा एक्शन करते हैं, आगे पीछे चलते हैं, पूंछ हिलाते हैं ज़ोर ज़ोर से, आपके ऊपर चढ़ने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे ही एक एक्शन उसका म्यूको जो है उसके सामने कर रहा है। तो पहले उसे लगता है कि वो खेलने के मूड में है, लेकिन कुछ समय बाद जो है उसे क्या पता चलता है, देखिए। Then the old man followed the dog a few yards to a place where the animal began a lively scratching. Thinking it was possibly a buried bone or a bit of fish, the old man stuck his hoe in the earth when lo, a pile of gold gleamed before him. तो जैसे जैसे वो डॉग बार बार उसे परेशान कर रहा है तो उसे लगता है कि डॉग मुझे कहीं ले जाने के लिए बुला रहा है, तो वो पीछे पीछे जाता है और एक जगह वो डॉग क्या है स्क्रैच करना स्टार्ट करता है। स्क्रैच जब करता है तो ओल्ड मैन के दिमाग में ये आ रहा है कि वो हो सकता है कोई फिश का कोई बोन हो या फिर कुछ भी हो जो डॉग को खाना हो, लेकिन ऐसा नहीं है। वो जब अपने स्पीड से उसे खनता है, उसे खोदता है, तो वहां उसे गोल्ड का पाइल मिलता है, मतलब कॉइन्स ऑफ गोल्ड मिलता है।
तो यहाँ आप ओल्ड मैन का जो है वो पिक्चर देख पा रहे हैं, जो ये देखिए बियर्ड जो है उसकी दाढ़ी जो है कैसी है, जापानीज मूवी में आप देखे होंगे ऐसे ही रहता है। तो ये एक जापानीज से बेस्ड ही स्टोरी है। ओके, ये डॉग है म्यूको, पाइल ऑफ गोल्ड आपको दिख रहा है, एक स्पेड यहाँ पे दिख रहा है। नेक्स्ट पेज में पहुँचते हैं, देखते हैं यहाँ क्या लिखा हुआ है। Thus in an hour the old couple were made rich. These good souls brought a piece of land, made a feast for their friends and gave plentifully to the poor neighbors. As for the dog, they petted him till they nearly smothered him with kindness. तो खनने के बाद, मतलब गोल्ड मिलने के तुरंत बाद ही एक घंटे के अंदर वो ओल्ड कपल अचानक रिच हो गई। जाहिर सी बात है, इतना सारा गोल्ड किसी को भी मिलेगा तो वो रिच हो जाएगा तुरंत के तुरंत। तो वो एक पीस ऑफ लैंड खरीद लेता है, अपने दोस्तों को ट्रीट दे देता है, फीस्ट दे देता है, और जो उसके आस पड़ोस में जो लोग गरीब हैं उन्हें भी कुछ दान दे देता है। और उस डॉग को पहले से ज़्यादा काइंडनेस, मतलब पहले से ज़्यादा केयरिंग अब दी जा रही है, क्योंकि उसी की वजह से मिली है, राइट। जनरली हम लोग भी यही करते हैं कि हम लोग को जो बेनिफिट करवाता है उसे हम ज़्यादा केयर करते हैं। तो ठीक यहाँ भी सेम बिहेवियर इस ओल्ड कपल का है उस डॉग के प्रति, म्यूको के प्रति। नेक्स्ट पैराग्राफ देखिए। Now in the same village there lived a wicked old man and his wife, not a bit sensitive and kind, who had always kicked and scolded all dogs whenever any passed their house. तो अब यहाँ पे विलन की एंट्री हो रही है। ओके, विलन कौन है? ऐसा ही एक ओल्ड कपल है जो बिल्कुल भी काइंड नहीं है, बिल्कुल भी सेंसिटिव नहीं है, उन्हें कुत्तों से भी बहुत नफरत है। उनके घर के पास अगर कुत्ता आता है तो वो उन्हें लात मार के भगा देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, डॉग्स भी एक लिविंग बीइंग हैं, वो बहुत अच्छे होते हैं। ओके, तो हमें केयर करनी चाहिए। तो ये ओल्ड कपल का ऐसा बिहेवियर है, ऐसा नेचर है, ऑथर ये बता रहा है हमें। नेक्स्ट देखो, hearing of their neighbours good luck they coax the dog into their garden and set before him bits of fish and other dainties, hoping he would find treasure for them. But the dog, being afraid of cruel pair, would neither eat or move. तो अब इनके कान में खबर पहुँची कि हमारे जो पड़ोसी हैं भैया, उनके पास डॉग है, वो उनको खिलाते पिलाते हैं, अच्छा केयर करते हैं, तो वो उन्हें गोल्ड दिलाता है। मूर्ख लोगों का देखो यही मेंटालिटी कि आप इसे खिला पिला रहे हैं तो इसलिए आपको गोल्ड खोज के दे रहा है। तो इसी मेंटालिटी की वजह से उसे घसीट के ले आते हैं अपने गार्डन में, उसके सामने खाना रखते हैं, अलग-अलग तरीके के उसके टेस्टी फूड रखते हैं। डेंटीज देखो बगल में मीनिंग दिया है, टेस्टी फूड, वो सब रखते हैं। लेकिन रूड बिहेवियर से देखो डॉग्स जिसके पास हैं, फिर से मैं बता रहा हूँ, वो डॉग्स के हर एक बिहेवियर को जानते होंगे कि रूड जब आप बिहेव करोगे तो डॉग भी आपका बात नहीं सुनता है, वो आपसे भी ज़्यादा रूड हो जाएगा, डर जाता है वो। तो ठीक उसी तरह म्यूको भी यहाँ भी जो है वो खाना नहीं खाया ओल्ड पेयर का। उसके बाद देखो, Then they dragged him out of the doors, taking a spade and a hoe with them. No sooner had the dog got near a pine tree growing in the garden than he began to paw and scratch the ground as if a mighty treasure lay beneath. तो शायद वो खाना जो है उसमें से कुछ खाता है या नहीं खाता है ये तो नहीं बताया गया है क्लियरली, लेकिन कुछ ही समय बाद उन्होंने उस कुत्ते को मतलब म्यूको को घसीट के बाहर लेके आया और अपने स्पेड और हो के साथ, मतलब कि अब भाई ये खाना खा लिया है, लगता है खाना खा लिया है, तो खाना खा लिया है, अब ये फिर से हम लोग को गोल्ड खोज के देगा। बाहर निकलते हैं, कुछ ही समय में एक पाइन की ट्री है उसके नीचे वो खनना स्टार्ट कर देता है। तो अब देखो उन्हें लग रहा है कि इसके नीचे ट्रेजर है। इसके बाद देखो क्या हो रहा है। Quick wife, hand me the spade and hoe, cried the greedy old fool as he danced with joy. Then the covetous old fellow with a spade and the old crone with a hoe began to dig. But there was nothing but a dead kitten, the smell of which made them drop their tools and shut their noses. तो जैसे ही वो डॉग स्क्रैच करना स्टार्ट किया है, वो तुरंत अपने वाइफ को आवाज़ देता है, बोलता है कि मेरा स्पेड मुझे दो। और वो ग्रीडी फूल, मतलब जो खड़ूस है, बूढ़ा सा फूल है, वो डांस भी कर रहा है कि अब मुझे ट्रेजर मिल गया। लेकिन जब खनता है तो उसे एक डेड किटन की बॉडी मिलती है। किटन मीन्स कैट का बच्चा जो होता है, ओके, तो वो निकलता है जब वो डॉग स्क्रैच किया है तो, जिसके व-, जिसकी बदबू इतनी खराब है कि वो अपने टूल्स को, मतलब अपने स्पेड को वो पटक के तुरंत अपने नाक पे हाथ लगा लेता है। नेक्स्ट देखो, furious at the dog the old man kicked and beat him to death and the old woman finished by the work by nearly chopping off his head with the sharp hoe. They then flung him into the hole and heaped the earth over his carcass. तो देखो यहाँ कितना बुरा किए हैं ये लोग, उस गुस्से के मारे उस डॉग को मार के वो लोग माने उसका जान ले लिए हैं। और उसकी जो वाइफ है, विकेड ओल्ड मैन की जो वाइफ है, वो क्या कर रही है, उसके सिर को अप-, उसके बॉडी से अलग कर दिया, मतलब उसका गला काट के अलग कर दिया है और उसी गड्ढे में उसे दफना दिया जो, जो वो खुद से खना था। सोचो ये लोग कितने बुरे हैं। इसके बाद देखो, The owner of the dog heard of the death of the pet and mourning for him as if he had been his own child, went at night under the pine tree. अब देखो, अब जिनको, जिस, जो इसे अपना बेटा मानते थे, अपना बच्चा मानते थे, उन्हें कितना खराब लगा होगा। तो उस ओनर को पता चल जाता है, मतलब जो गुड ओल्ड मैन है उसे पता चल जाता है कि ऐसा ऐसा हुआ है उसके पेट के साथ, वो उसी पाइन ट्री के नीचे पहुँचा है उस रात को। देखो क्या होता है, अब यहाँ से स्टोरी में ट्विस्ट आएगी। He Set up ba- some bamboo tubes in the ground such as are used before tombs in which he put fresh flowers. Then he laid a cup of water and a tray of food on the grave and burnt several costly sticks of incense. He mourned a great while over his pet, calling him many dear names as if he were alive. अब देखो वो पहुँचा है बैम्बू के कुछ ट्यूब्स, मतलब जैसे हम लोग अस्थि, जैसे किसी की लाश जब हम लोग बहाते हैं तो बैम्बू ट्यूब्स लेते हैं, वो ले जाके वहाँ पे एक लाश जैसा वो बनाया है, कुछ फ्लावर्स उसके ऊपर डाला है, एक कप में कुछ पानी और एक प्लेट में कुछ खाना ले आके वहाँ रखता है। देखो कितना वो अटैच्ड है इस डॉग से, जाहिर सी बात है वो अपना बेटा मानता था उसे, तो वो कितना अटैचमेंट है उसको। तो ऐसे ऐसे वो कर रहा है। फिर incense, costly sticks of incense, मतलब अगरबत्ती जो होती है वो भी वहाँ पे वो गाढ़ा है, मतलब उसकी आत्मा को शांति मिले ऐसा करके। और फिर रो रो के उसको बुला रहा है बार बार अपने डियर नेम से, मतलब बेटा, जैसे हम लोग अपने डॉग को बुलाते हैं छोटू मोटू जो भी, तो वैसे ही वो भी बार बार बुला बुला के रो रहा है वो वहाँ पे। Okay, That night the spirit of the dog appeared to him in a dream and said, Cut down the pine tree over my grave and make from it a mortar for your rice pastry and a mill for you being for your bean sauce. तो ये यहाँ पे जो है उस रात इतना करने के बाद वो शायद ओल्ड मैन जो है वो अपने घर चला जाता है। घर जाता है, सोता है जब, तो ड्रीम में म्यूको की स्पिरिट आई है और कह रही है कि जहाँ मैं दफन हूँ उस पाइन ट्री को काटो और उसमें से एक मिल बनाओ। मिल जनरली होता है, अ, पेस्ट्री बनाने वाला, केक बनाने वाला एक छोटी सी मशीन होती है, पुराने ज़माने में होता है ये। ओके, तो मतलब ये जैसे, अ, अ, सीविंग मशीन होती है ना, जिसे सिलाई करते हैं, उसकी तरह होती है। जैसे हैंड वाला जो होता है ना, एक साइड से घुमाते हैं तो दूसरे साइड वो स्टिच करती है, तो ठीक उसी तरह है। राइस इसमें डालेंगे तो एक साइड से राइस का केक बनेगा। ओके, राइस पेस्ट्री कहते हैं उसे, जापान में बनता है ये। तो वही बनाने को कहा है उस पाइन ट्री की लकड़ी से। ओके, अब देखो, ये देखो, अ, ऐसे ऐसे करके, उम, फ-, फ्लावर्स हैं, ये म्यूको की स्पिरिट यहाँ पे दिखाई गई है, पाइन ट्री भी दिखाया गया है। और ये देखो, ये जो ड्रीम कर रहा है ये सारी चीजें। ओके, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट पेज में क्या हो रहा है। Yes, next page. So the old man chopped down the tree and cut out of the middle of the trunk a section about 2 feet long. With a great labor, partly by fire, partly by chisel, he scraped out of a hollow place as big as a small bowl. He then made a long handled hammer of wood such as is used for pounding rice. तो ये मैकेनिज्म है, जैसे वो जो उसका मशीन है वो बनाने का तरीका इसमें बताया गया है कि कुछ वो काटा है, कुछ जला के, कुछ हैमर से उसका हैंडल बनाया है, ये सारी कुछ है। When New Year's time drew near, he wished to make some rice pastry.
When the rice was all boiled, Granny put it into the mortar. The old man lifted his hammer to pound the mass into dough, and the blow and the blows fell heavy and fast till the pastry was all ready for baking. तो न्यू ईयर का दिन था, मतलब न्यू ईयर के पहले वाली रात, थर्टी फर्स्ट दिसंबर आप समझ सकते हैं। ओके, उस दिन जो है पेस्ट्री बनाना स्टार्ट हो गया है। कुछ उसकी वाइफ हेल्प कर रही है और कुछ वो हैमर से पाउंड कर रहा है। पाउंड करने के बाद डफ, मतलब जो आटा गूंदते हैं ना हम लोग, आटा गूंदने के बाद जो स्ट्रक्चर होता है उसे डफ कहते हैं। यहाँ देखो लिखा हुआ है D O U G H. तो ऐसा ही राइस का वो बनाते हैं, उसके बाद उसे बेक करते हैं तो वो पेस्ट्री बन जाती है। तो इतना मैकेनिज्म हो गया है। Okay, Suddenly the whole mass turned into a heap of gold coins when the old ma-, woman took the hand mill and filling it with the beans began to grind. The gold dropped like a rain. तो अब देखो ये जो बेक करना है, जिसको जो डफ मतलब ये जो गूंदा हुआ है जो राइस है, इसे जब बेक करने ले जा रहा है तो वो पूरा गोल्ड में कन्वर्ट हो गया है। और जो राइस वो इधर से डाल रही है वो राइस जो है वो गोल्ड की हो गई है और एक बारिश हो रही है राइस की, मतलब समझ सकते हो आप ऊपर से डाल रहे हो उसके अंदर, उस मशीन के अंदर, तो वो गोल्ड की राइस हो गई है, रेन हो रहा है, मतलब गोल्ड की राइस की रेन हो रही है वहां पे। तो ये कौन किया है? ये म्यूको का स्पिरिट किया है। Okay, Meanwhile, the envious neighbor peeped in at the window when the boiled beans were being ground. तो अब ये जो मैकेनिज्म हो रही है, तो इस वक्त बदकिस्मती से जो नेबर है वो विंडो से ये सारी चीजें देख रहा था। Goody me, cried the old hag as she was she saw each dripping of sauce turning into yellow gold, until in a few minutes the tub under the mill was full of shining mass of gold. तो गुडी मी मतलब हे भगवान कह सकते हो, ये था उस वो ओल्ड वुमन का रिएक्शन। और कुछ ही देर में नीचे जो ये लोग ग्राइंड कर करके जो रख रहे थे उस टब में, वो पूरा जो स्ट्रक्चर है, मास जो है, वो पूरा गोल्ड में कन्वर्ट हो चुका है। So the old peep couple were rich again. The next day the stingy and wicked neighbor came and borrowed the mortar and magic mill. They filled one with the boiled rice and the other with beans. Then the old man began to pound and the woman to grind. But at the first blow and turn, the pastry and sauces turned into full mass of worms. Still more angry at this, they chopped the mill into the pieces to use as firewood. अब अगले दिन ये खबर लग गई भाई, अपने जो ओल्ड नेबर हैं, विकेड नेबर हैं, उन्हें मिल गई। वो आके बोरो करके ले जाते हैं कि भाई मुझे भी ये मशीन दे दो, मैं भी मोटर, अ, मैं भी पेस्ट्रीज बनाऊंगा। न्यू ईयर का टाइम है, सेलिब्रेशन का टाइम है, तो वो दे देता है।
अब वो जब बना रहे हैं तो वो तो इनके मन में तो लालच है कि वो लोग बनाए तो उनकी गोल्ड बन गई, हम भी बनाएँगे तो हमारा भी गोल्ड बन जाएगा, इस लालच से वो बना रहे हैं। तो क्या हुआ, यहाँ पे गोल्ड नहीं बना, उनकी पेस्ट्री जो है वो कीड़े मकोड़ों में कन्वर्ट हो गई, फोल मास ऑफ वॉर्म्स, मतलब केचुआ जो होता है उसमें वो टर्न हो गई है उनकी। ओके, तो यहाँ भी म्यूको जो है हेल्प कर रहा है। ओके, यहाँ म्यूको हमेशा ओल्ड मैन के फेवर में है, ओल्ड मैन के साथ हमेशा अच्छा करवा रहा है। आपका ये पार्ट वन है। ओके, पार्ट टू यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये कंक्लूजन है शायद। ओके, यहाँ पे आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। Not long after that, the good old man dreamed again, and the spirit of dog spoke to him, telling him how the wicked people had burned the mill and made from the pine tree. Take the ashes of the mill, sprinkle them on the withered trees, and they will bloom again, said the god, said the dog spirit. अब उसी रात वो सोया है तो फिर से म्यूको का स्पिरिट उसके सपने में आता है और वो कहता है कि आप जो मिल तुम उसे दिए हो वो उसे तोड़ के जला दिया है। ओके, अब तुम्हें क्या करना है, वो जो राख है वो किसी तरह तुम्हें लेना है और उसे मुरझाए हुए पेड़ों पे, मतलब जो पेड़ सूख गए हैं उसके ऊपर छिड़कोगे तो वो bloom कर जाएँगे। ओके, जापानीज जो आप कह सकते हो जापानीज कल्चर, जापान का, जापान का जो धर्म होता है उसमें ट्री का bloom करना एक अच्छा सिग्निफिकेंस होता है गॉड का। मतलब अगर कोई ट्री जो है वो bloom कर रही है, मतलब उसमें पत्ते आ रहे हैं, फूल आ रहे हैं, तो वो एक बहुत अच्छा लक्षण माना जाता है। ओके, तो इसीलिए वो कहता है कि अगर तुम एशेस किसी तरह से वहाँ से ले लो तो उसको अगर किसी पेड़ पे छिड़कोगे तो वो ट्री जो है वो bloom कर जाएगा। तो चैप्टर का जो टाइटल है वो यहाँ पे क्लियर हो जाता है, the ashes that made trees bloom. तो यही वो ऐश है जो ट्री को bloom करेगी। Okay, the old man awoke and went at once to his wicked neighbour's house, where he found the miserable old pair sitting at the edge of their square fireplace in the middle of the floor, smoking and spinning. From time to time they warmed their hands and feet with the blaze from some bits of mill, while behind them lay a pile of the broken pieces. तो अगले दिन वो पहुँच गया है good old man wicked old man के घर पे। वहाँ पे वो सीनरी देख रहा है कि वो लोग आग वाग सेक रहे हैं, उसका जो मेल पर्सन है मतलब जो ओल्ड मैन है वो स्मोक कर रहा है और वो जो है वो कुछ बना रही है। ओके, इतना वो देखता है और ये भी ध्यान देता है कि उसी मिल को जला के, मतलब वो जो मशीन थी जो वो पाइन ट्री से बनाया था पेस्ट्री वाला, उसी को वो जला के आग सेक रहे हैं और कुछ हिस्सा, कुछ टूटा हुआ हिस्सा उसका उसके पीछे रखा हुआ है, ओल्ड मैन के पीछे वो रखा हुआ है। Okay, The good old man humbly asked for the ashes, though the covetous couple turned up their noses at him and scolded him as if he were a thief. They let him fill his basket with the ashes.
तो यहाँ जो है ओल्ड मैन हम्बली पूछता है कि मुझे एशेस दे दीजिए कम से कम। तो वो लोग गुस्सा हो जाते हैं, उल्टा उसी को डांट रहे हैं कि हम क्या चोर लगते हैं तुमको, हम तोड़ दिए ऐसा वैसा। तो तुरंत ही वो शायद एक जो गुड ओल्ड मैन है वो एक बास्केट लेके गया होता है, तो उसमें वो लोग एशेस भर के दे देते हैं उसे। On coming home, the old man took his wife into the garden. It being winter, their favorite cherry tree was bare. He sprinkled a pinch of ashes on it, and lo, it sprouted blossoms until it became a cloud of pink blossoms which perfumed the air. The news of this filled the village, and everyone ran out to see the wonder. तो अब वहाँ से बा-, एक बास्केट में एशेस लेके वो अपने घर आ रहा है। घर आके बताता है और एक गार्डन में जाता है। विंटर सीजन है यहाँ पे, स्नोफॉल हो रही है। ओके, एक गार्डन में जाता है, चेरी ट्री जो है वो भी शुभ माना जाता है जापानीज कल्चर में, उसके ऊपर वो स्प्रिंकल कर रहा है। स्प्रिंकल करते ही पिंक ब्लॉसम्स मतलब पिंक कलर के फ्लावर्स जो हैं वो खिल उठे हैं वहाँ पे, और पूरा जो एयर है वो एकदम अच्छा स्मेल कर रहा है, परफ्यूम की तरह स्मेल कर रहा है। और ये खबर गाँव में बहुत जोर जोर से हल्ला मच जाती है इस चीज की। तो गाँव में हल्ला मची है तो विकेड ओल्ड मैन के कान तक भी पहुँची ही होगी। तो अब देखते हैं। The covetous couple also heard the story and gathering up the remaining ashes of the mill kept them to make withered trees blossom. The kind old man, hearing that his lord the Daimyo was to pass along the high road near the village, set out to see him, taking his basket of ashes. तो अब जो है यहाँ पे ये हुआ है कि ओल्ड कपल के पास भी मिल का कुछ हिस्सा बचा था, वो लोग उसे ऐश में कन्वर्ट करके वो भी लेकर पहुँचे हैं। और इस दौरान डैमियो जो है मतलब लैंडलॉर्ड जो है जिसकी सब लोग पूजा करते हैं, राजा की तरह ही होता है वो, उसकी पूजा करते हैं। उसका जो काफिला है मतलब लैंडलॉर्ड अपना सैर, अ, सैर करते हैं पूरे राज्य के ऊपर, ठीक है, सैर कर करके देखते हैं कहाँ कहाँ क्या समस्या है, तो वही उस समय इसके पास आ रही थी। ओके, तो हाई रोड मतलब रोड के पास ही हैं वो लोग। ओके, और उसके बाद देखो वो कैसे आ रहा है इसके पास। As the train approached he climbed up into an old withered cherry tree that stood by the way side. तो लैंडलॉर्ड है, लैंडलॉर्ड को भगवान माना जाता है, तो भगवान के सामने अगर आप कुछ अच्छा करते हैं, चेरी ट्री जो है ये एक समझ लो धार्मिक चीज है उन लोग में, और उसका ब्लॉसम करना बहुत शुभ होता है। तो ओल्ड मैन क्या करता है, जैसे ही देखता है उसका ट्रेन, ट्रेन मतलब कि जो उनका काफिला है वो पहुँचने वाला है, वो तुरंत एक चेरी ट्री के ऊपर चढ़ जाता है। Okay, now in the days of daimyos it was custom when their lord passed by for all the loyal people to shut up their high windows. They even pasted them fast with a slip of paper so as not to commit their impertinence of looking down on his lordship.
All the people along the road would fall upon their hands and knees and remain prostrate until the procession passed by. तो ये है काफिला का इज्जत कैसे करते हैं लोग, जो गांव के लोग हैं। काफिले में लैंडलॉर्ड रहता है, कुछ सैनिक रहते हैं, कुछ उसके मंत्री रहते हैं, कुछ उसके भाई बहन, कुछ परिवार के बुजुर्ग रहते हैं, वो सारे लोग रहते हैं। ओके, तो ये जब काफिला जाती है तो वो लोग क्या करते हैं, घरों के दरवाजे बंद करके घर के बाहर आके अपने घुटनों पे बैठ के सिर झुका के उन्हें प्रणाम करते हैं। सारा काफी मतलब सारे जो घर हैं जहां जहां से वो गुजर रहा है ऐसा वो करते हैं। ओके, तो ये सीनरी बताई गई है। अब देखो क्या होने वाला है इसके बाद। The train drew near. One tall, competent man marched ahead, carrying out to the people by the way, Get down on your knees, get down on your knees. And everyone kneeled down while the procession was passing. अब उसी ट्रेन में, मतलब उसी काफिले में एक जो व्यक्ति है वो थोड़ा सा आगे चल रहा है, लैंडलॉर्ड से थोड़ा आगे आगे चल रहा है और सबको वो अनाउंस करके बता रहा है कि हाँ आप अब नील्स पे बैठ जाइए, आप प्रणाम करिए लैंडलॉर्ड को। तो सब लोग इसके ऑर्डर्स जो हैं वो मान रहे हैं। Suddenly, the leader of the van caught sight of aged man up the tree. He was about to call out to him in an angry tone, but seeing he was such an old fellow, he pretended not to notice him and passed him by. अब यही जो लीडर आगे आके चिल्ला रहा है सबको कि घुटनों पे बैठो, ये ओल्ड मैन को देख लेता है कि वो चेरी ट्री पे चढ़ा हुआ है। उसे गुस्सा आता है, लेकिन वो सोचता है कि क्या मैं बोलूं, ये बूढ़ा सा व्यक्ति है और काफिले का जो आ, क्या कहते हैं, जो माहौल बना है उसे वो बिगाड़ना नहीं चाहता था, तो वो उसे इग्नोर कर देता है। So when the daimyo's palanquin drew near, the old man, taking a pinch of ashes from his basket, scattered it over the tree. In a moment it burst into blossom. Okay, तो यही यहाँ पे बताया जा रहा है कि जब वो पास में आया लैंडलॉर्ड उसके, तो तुरंत वो ओल्ड मैन जो है वो एशेस ट्री के ऊपर बिखेर देता है, मतलब छिड़क देता है, और वो ट्री जो है bloom हो जाती है। The delighted Daimyo ordered the train to be stopped and got out to see the wonder. Calling the old man to him, he thanked him and ordered presents of silk robes, sponge cake, fans, and other rewards to be given him. To be given him. He even invited him to castle. तो ये डैमियो देखता है और एकदम प्रसन्न हो जाता है कि ठंड के मौसम में ये कैसे हो गया। वो उसे thank you करता है और उसे बहुत सारे गिफ्ट्स देता है। ओके, और अपने महल में, अपने कैसल में भी उसे इनवाइट किया है खाने के लिए। Okay, so the old man went gleefully home to share his joy with his dear old wife. ये सारा कुछ खुशखबरी वो अपने वाइफ को जाके बताने वाला है। अब कुछ बचता है तो वो विलन का है। विलन जो है हर चीज अपना रहा है, तो जाहिर सी बात है ये भी अपनाएगा। देखो क्या करता है विलन लोग। But when the greedy neighbor heard of it, he took some of the magic ashes and went out on the highway.
There he waited until a daimyo's train came along and instead of kneeling down like a crowd, he climbed up a withered cherry tree. तो जब जो काफिला है वो रिटर्न होने वाला है तो वो भी हाईवे के पास जाके एक पेड़ के ऊपर चढ़ जाता है। और जैसा कि गुड ओल्ड मैन किया था, नील डाउन नहीं किया था, वो पेड़ पे ही चढ़ा हुआ था खड़े खड़े, तो ये भी ठीक वही करता है। ये चीज भी फिर से नोटिस की जा रही है, ओके, उस लीडर से। When the daimyo himself was almost directly under him, he threw a handful of ashes over the tree, which did not change a particle. The wind blew the fine dust in the noses and eyes of the daimyo and his wife. Such sneezing and choking, it spoiled all the pomp and dignity of the procession. Daimyo जब ठीक उसके नीचे आया, विकेड ओल्ड मैन के नीचे आया, उसके पेड़ के नीचे आया, तो वो स्प्रिंकल करता है एशेस को, और एक भी पार्टिकल उस पेड़ के ऊपर एक भी पत्ता ब्लॉसम नहीं होता है। उल्टा क्या होता है, वो एशेस हवा के वजह से उसके नाक और उसके कानों में चले जाते हैं उसके वाइफ के। वो लोग छींक रहे हैं, खांस रहे हैं, और पूरे जो काफिला है उसका जो मर्यादा है वो अब खराब हो चुका है। पूरा जो डिग्निटी है लैंडलॉर्ड का वो बिगड़ चुका है। The man whose business it was to cry, get down on your knees, seized the old fool by the collar, dragged him from the tree and tumbled him as his ash basket into the ditch by the road. Then beating him soundly, he left him for dead. ठीक है, तो अब जो है एक लीडर जो था वो उसे घुटने पे ले आया। Get down on your knees मतलब तुम माफी मांगो, घुटने पे नील डाउन करके माफी मांगो तुम। उसे घसीट के पेड़ से नीचे ले आता है और उसके ऐश बास्केट को, मतलब जिसमें वो एशेस ले आया उसे रोड पे फेंक देता है और उसे जोर जोर से पीट रहा है। बीटिंग हिम साउंडली मतलब जोर जोर से आवाज भी आ रही है पिटाई की। He left him for dead, उसके बाद वो मरने के लिए उसे छोड़ देता है, मतलब अपने सैनिकों के हवाले कर देता है उसे। Thus the wicked old man died in the mud, but the kind friend of dog dwelt in peace and plenty, and both he and his wife lived to a green old age. तो अब wicked old man जो है वो मर चुका है, ओके, इतना अन्याय किया उस डॉग के साथ कि उसे मरना पड़ा, ठीक है। और जो गुड ओल्ड मैन था, जो काइंड फ्रेंड था डॉग का, वो लोग आराम से ग्रीन ओल्ड एज, ग्रीन का मतलब देखो हेल्दी, एक्टिव एंड प्रॉस्पेरस, मतलब एक बहुत अच्छी जिंदगी वो लोग जी रहे हैं। विलियम एलियट ग्रिफिथ्स ये है ऑथर का नेम, और नीचे देखो जिसे मैंने बताया अ जापानीज टेल लिखा हुआ है। तो योर चैप्टर इज कंप्लीट।
तो ये था आपका चैप्टर। चैप्टर में जो म्यूको के साथ हुआ है वो जनरली बहुत गलत है, क्योंकि एनिमल्स को नहीं मारना चाहिए। हम लोग हमेशा से सीखते हैं कि we should love animals, okay. तो एनिमल्स को मारने का मतलब क्या है मुझे अभी तक नहीं समझ में आता है। बहुत ऐसे लोग हैं जो एनिमल्स को बिना वजह मार देते हैं। अगर कोई वजह भी है तो आप उसे दूर भाग सकते हैं, मारने की क्या जरूरत है, राइट। तो एनिमल्स को प्लीज ना मारें। मैं ये ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि मेरे पास खुद दो डॉग्स हैं मेरे घर में, ओके, वो बहुत अच्छे हैं, ओके। जनरली वो बदमाशी करते हैं, मैं उस पर पार्टिसिपेट करता हूं उनके साथ, मैं भी बदमाशी करता हूं, मैं खेलता हूं उनके साथ, ओके।
तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि एनिमल्स अगर आप उन्हें लव देंगे तो वो भी आपको रिटर्न में बहुत सारा लव देंगे। तो एनिमल्स को हमेशा काइंड रखें, ओके, केयर करें उनका, वो बहुत अच्छे होते हैं। चैप्टर में जो हुआ उसका मॉरल ये है कि अगर आप बुरा करते हैं तो आपके साथ भी बुरा होता है। चैप्टर में यह बताया गया है कि म्यूगो का स्पिरिट हर जगह ओल्ड मैन को हेल्प भी कर रहा है और उसके जो विलन है, मतलब जो उसके साथ बुरा किए हैं ओल्ड मैन, उनको वो लास्ट में डेथ करवा देता है, मार डालता है। ओके, तो ये है कि आप अगर अच्छा कर रहे हैं एनिमल्स के साथ तो वो भी रिटर्न में कहीं ना कहीं से, ये स्टोरी है तो यहाँ पे पाइल ऑफ गोल्ड ये सब दिखाया गया है, ऐसा रियल लाइफ में तो हो नहीं सकता है, लेकिन कुछ ना कुछ अच्छा जरूर होगा। ओके, क्योंकि अनबोलता जीव है। ओके, अगर आप उसे कुछ अच्छा कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है गॉड भी उसे देखेगा। ओके, तो एनिमल्स को हार्म ना करें, हर्ट ना करें उनसे, उनके साथ खेलें, उन्हें फूड दें। ओके, स्ट्रे डॉग्स आप देखते हैं स्ट्रीट्स पे जो डॉग्स रहती हैं, अगर आपके पास कुछ है तो आप उन्हें दे दें। ओके, अगर आप एक दिन देंगे तो जनरली वो इतना अगर उसे अच्छा लगेगा कि वो डेली आपके पास आएगा कुछ ना कुछ मांगने। ओके, तो इतने प्यारे होते हैं वो। Okay, so love animals, respect your elders, love your young ones. Thank you. जय हिंद, स्टे होम, स्टे सेफ।